नमस्कार दोस्तों, best city in India government job पर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर ले दोस्तों, क्योंकि भविष्य में डिफेंस जॉब से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहे दोस्तों। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूं, जिसकी मांग है जो बहुत से कैडेट ने की है कि सर crpf paramedical staff के exam admit card कब आएंगे और हमारा एग्जाम कब होगा। तो दोस्तों, मैं इसकी सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर देने जा रहा हूं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बीच में स्किप ना करें दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, तो बने रहिए आप अंत तक हमारे साथ में। दोस्तों, मैं crpf paramedical staff से रिलेटेड जो कैंडिडेट के क्वेश्चन थे, पहला क्वेश्चन था सर exam admit card कब आएंगे, दूसरा क्वेश्चन था कि एग्जाम कब होगा, तीसरा क्वेश्चन एक कैंडिडेट ने पूछा था कि सर हमारा एग्जाम सेंटर कहाँ पर होगा, और चौथा क्वेश्चन है कि सर हमारा एग्जाम है जो पहले किसका होगा, C S S I S I head constable का होगा या कांस्टेबल tradesman का एग्जाम होगा। तो दोस्तों, मैं इसकी सारी जानकारी दे रहा हूँ, इसके लिए एक लाइक और शेयर और सब्सक्राइब तो बनता ही है दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपका exam admit card है जो बहुत ही जल्द रिलीज होने वाला है दोस्तों। यानी आपको पहले exam admit card आएगा तो पहले आपको ऑनलाइन लिस्ट आएगी, जो आपका फिजिकल एडमिट कार्ड के लिए ऑनलाइन लिस्ट निकली थी इसकी ऑफिशियल साइट पर। उसी तरह ही जिन जिन कैंडिडेट ने PET और PST clear कर लिया है उनकी एक क्वालिफाइंग लिस्ट आएगी दोस्तों। जो लिस्ट है जो CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिलेगी दोस्तों। अब बहुत से कैंडिडेट पूछेंगे सर ये लिस्ट कब मिलेगी, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको ये लिस्ट है जो जुलाई के अंत तक देखने को मिल जाएगी दोस्तों। जुलाई के लास्ट वीक या अगस्त के फर्स्ट वीक तक 100% है जो आपको ये इसकी ऑफिशियल साइट पर ये लिस्ट है जो देखने को मिल जाएगी दोस्तों। अब है कैसे, बहुत से कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि सर exam admit card, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपके exam admit card है जो अगस्त के फर्स्ट वीक से सेकेंड वीक तक आने शुरू हो जाएंगे दोस्तों। यानी आपके exam admit card है जो अगस्त के फर्स्ट वीक तक आने की पूरी पूरी संभावना है। अब तीसरा क्वेश्चन ये है कि सर एग्जाम कब होगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका एग्जाम है जो 22 अगस्त से शुरू होने की पूरी पूरी संभावना है, लेकिन अभी तक ऑफिशियल साइट पर इसकी पुष्टि नहीं हुई है। जब इसके ये हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं दोस्तों, आप भी इसके ऊपर कॉल करके पता कर सकते हो दोस्तों। जब हमने इनके हेल्पलाइन नंबर पर कॉल किया था तो, तो उन लोगों ने हमारे को बताया कि आपके एग्ज़ाम है जो अगस्त के लास्ट वीक में होने की पूरी पूरी संभावना है। जब हमने पूछा कि सर एग्ज़ाम है जो पहले किस किस कैडिडेट का होगा, तो उन्होंने बोला कि पहले जब बड़ी पोस्ट थी और उनमें कैडिडेट कम है, एस I, S I और हेड कांस्टेबल के एग्ज़ाम है जो पहले होंगे दोस्तों, क्योंकि उनमें कैडिडेट है जो ऑलरेडी बिल्कुल कम कैडिडेट है, इसीलिए उनका एग्ज़ाम है जो पहले कंडक्ट करवाया जाएगा। जब मैंने पूछा कि सर ट्रेडमैन का एग्ज़ाम कब होगा, तो उन्होंने बताया कि ट्रेडमैन का एग्ज़ाम है जो अब इन एसआई और एसआई हेड कांस्टेबल का एग्जाम कंप्लीट होने के बाद उनका प्रोसेस उठाया जाएगा, यानी सितंबर के लास्ट वीक तक उनका भी एग्जाम शुरू हो जाएंगे ट्रेड्समैन के भी, क्योंकि उनमें कैंडिडेट बहुत ज़्यादा है दोस्तों। इसी कारण क्या है कि उनका एग्जाम पहले कंडक्ट नहीं करवा रही है सीआरपीएफ, क्योंकि सीआरपीएफ हमेशा ये सोचती है कि जितनी से जितनी जल्दी हो सके उतनी भर्ती प्रक्रिया है जो जल्दी से जल्दी निपटा रहा है, क्योंकि कोरोना की तीसरी लहर आ रही है दोस्तों। सुनने में ऐसा रहा है कि अगस्त सितंबर तक कोरोना की तीसरी लहर आने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। तो इसका तो बचाव ही उपचार है दोस्तों। तो इससे पहले पहले सीआरपीएफ ये सोच रही है कि जितना जल्दी हो सके उतना भर्ती प्रोसेस को पूरा कंप्लीट कर लिया जाए दोस्तों। तो दोस्तों आप चिंता ना करें, आपके एडमिट कार्ड हैं जो मैंने बताया कि आपके पहले एस I S I के एडमिट कार्ड है जो अगस्त के फर्स्ट वीक में आएंगे, और ट्रेडमैन की भी वैसी ही ऐसी लिस्ट आएगी, इसकी ऑफिशियल साइट पर आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। और जिस जिन कैंडिडेट ने पीटी और पीएसटी क्वालिफाई किया है उनका ही नाम इसमें आएगा। जिन कैंडिडेट ने पीटी और पीएसटी क्वालिफाई नहीं किया है उनका एडमिट कार्ड में या लिस्ट आएगी, इसमें नाम नहीं आएगा। अब बहुत से कैंडिडेट के मन में ये डाउट चल रहा है कि सर हमारा एग्जाम सेंटर कहाँ पर होगा दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका एग्जाम सेंटर है जहां आपका फिजिकल हुआ और जहां आपने फॉर्म भरते वक्त चॉइस की थी आपका एग्जाम एडमिट का एग्जाम सेंटर की। तो दोस्तों जहां आपका फिजिकल हुआ वहीं आपका एग्जाम होगा दोस्तों। अब एक नया क्वेश्चन इसमें से और निकल जाता है कि सर जब एग्जाम तो यही हो जाएगा, सर अब कट ऑफ कैसे तैयार होगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपकी कट ऑफ है जो बहुत से यूट्यूबर और बहुत से सोशल मीडिया नेटवर्क से अलग अलग है, जो अलग अलग बातें कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाने के लिए इसकी कट ऑफ है जो अलग अलग जिस जोन से आप भर्ती देख रहे हो उसी जोन वाइज रहोगी। जैसे दोस्तों आपने अजमेर सेंटर से भर्ती देखी है तो आपने अजमेर आपका एग्जाम हुआ है और आपका फिजिकल भी अजमेर हुआ है, तो अजमेर हेडक्वार्टर से ही आपकी अलग लिस्ट निकलेगी। जैसे आपने इलाहाबाद हेडक्वार्टर से अलग देखी है तो आपकी इलाहाबाद से अलग लिस्ट निकलेगी दोस्तों, हैदराबाद से अलग निकलेगी, न्यू दिल्ली से अलग निकलेगी, देहरादून से अलग निकलेगी दोस्तों। जिन जिन जितने भी आपके एग्जाम सेंटर और फिजिकल सेंटर दे रखे थे उन्हीं सेंटर से आपकी है जो लिस्ट तैयार होगी और जिस जिस सेंटर की है उसी सेंटर से आपकी अलग अलग लिस्ट आएगी दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब 2014-15 में इसी हिसाब से paramedical staff tradesman की भर्ती निकली थी दोस्तों, तो उसमें क्या हुआ था कि जिन जिन एग्जाम सेंटर में आप उन लोगों ने भर्ती दी थी, भर्ती देखी थी कैंडिडेट, उसी अनुसार ही उनकी है जो कट ऑफ लिस्ट आई थी दोस्तों। अगर आपको विश्वास नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि आप इसका है ना सीआरपीएफ की ऑफिशियल नोटिफिकेशन साइट पर जाइए और उसका लिंक है जो मैंने इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, और जहां से जाकर के आप है ना जो 2014 की पूरी कट ऑफ है, 10-15 कट ऑफ है जो जोन वाइज है दोस्तों, तो वो सारी आप देख सकते हो किस कैंडिडेट का नाम है, कैसे वो कट ऑफ आती हैं और पास फेल सारा डिटो लिखा हुआ था, आपका रोल नंबर है, सारा डिटो दोस्तों। हर एक जोन वाइज की कट ऑफ है जो मेरे पास पड़ी है, उसका भी लिंक मैं जोन वाइज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा दोस्तों, जहाँ से जा कर के आप पता कर सकते हो दोस्तों।
अब बारी आती है कि सर हम एग्जाम की तैयारी हैं जो किस प्रकार करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं पहले भी बताता ही हूं, आपने जिस ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया है उसी ट्रेड्स के सब्जेक्ट के ऊपर ज़्यादा जोर दें दोस्तों, क्योंकि आपको मालूम है कि 50 क्वेश्चन तो आपने जिस ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया है उसी ट्रेड के आएंगे, चाहे भले ऐसा ही स्टाफ नर्स भी क्यों ना हो, चाहे वेटरनरी हेड कांस्टेबल भी क्यों ना हो, चाहे आप ट्रेड्समैन, टेलर, बार्बर, कुक और एस के सफाई कर्मचारी भी क्यों ना हो दोस्तों, क्योंकि आपने जिस ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया है, ऐसा ही स्टाफ नर्स भी एक ट्रेड है दोस्तों, क्योंकि उसमें कोई दूसरा अप्लाई नहीं कर सकता। जिसने जीएनएम या बीएससी ऑनर्स नर्सिंग कर रखी है वही फॉर्म अप्लाई कर रहे थे कैंडिडेट। तो दोस्तों उस हिसाब से आपका क्या होगा कि जिस ट्रेड में आपने अप्लाई किया उसी ट्रेड के क्वेश्चन आएंगे आपको। तो अब जीएनएम नर्सिंग कर्मी के लिए आपको वहाँ बुला रहे हैं, तो आपको अगर बोल देगा पशु डॉक्टर के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे या मैथ के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे तो वो किस काम के दोस्तों। इसलिए सीआरपीएफ ने यहाँ क्या किया है कि 50 क्वेश्चन है जो ऑफिशियल सब्जेक्ट के रखे हैं एक्चुअल, एक्चुअल में दोस्तों। तो वो ऑफिशियल सब्जेक्ट होता है आपका जो 50 क्वेश्चन वही पूछे जाएंगे। आपका अगर सब्जेक्ट मजबूत होगा तो आप सीट निकाल लोगे, नहीं तो दोस्तों मैं बताऊं जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग और अर्थमेटिक और जीके जीएस वगैरह के क्वेश्चन तो हर एक कैंडिडेट करेगा दोस्तों, क्योंकि आजकल हर एक परिवार के अंदर, इंडिया के अंदर हर एक परिवार के अंदर एक कैंडिडेट है जो गवर्नमेंट कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करता है दोस्तों। ऐसा है नहीं। और ये इंडिया की कितनी 131 करोड़ जनता है दोस्तों, 131 करोड़ में से मान लो कि 2 करोड़ जनता तो डेली कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रही है, चाहे किसी भी ट्रेड्स के अंदर देख लो। तो दोस्तों उनका जीके जीएस मैथ्स और रीजनिंग तो और हिंदी या इंग्लिश तो उनकी 100% क्लियर होगी दोस्तों। तो दोस्तों जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म भरें उसी सब्जेक्ट को अच्छी तरह मजबूत कर लें तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा। अब बहुत से कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि सर कट ऑफ कैसे बनेगी। तो दोस्तों मैं बता दूं कि आपकी कट ऑफ है जो दोनों सब्जेक्ट के ऊपर बनेगी। आपकी जो पर्सनल आपने जिस ट्रेड से अप्लाई किया उस ट्रेड के क्वेश्चन आएंगे, उसके भी कट ऑफ में नंबर शामिल होंगे, और मैथ्स के जितने भी आप जीके जीएस इंटेली मैथ्स और इंटेलिजेंस रीजनिंग वगैरह हैं इनकी सारे के डिटो 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन की 100 क्वेश्चन के ऊपर ही कट ऑफ बनेगी आपकी। अब कई कैंडिडेट पूछ लेंगे कि सर इसकी कट ऑफ कितना जाने का अनुमान। तो दोस्तों हम लोग क्या है कि पहले इसकी कट ऑफ नहीं बता सकते, लेकिन ये बताते हैं कि आप अगर आप 80 प्लस स्कोर करके आते हो तो आपका नंबर 100% सेफ में रहता है दोस्तों। अगर आप 80 प्लस क्वेश्चन नहीं करके आते हो जनरल वाले तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगी, चाहे आप किसी भी भर्ती को क्यों ना देख लो, मैं itbp tradesman की भर्ती देखी है दोस्तों, मैंने बीएसएफ ट्रेडमैन की देखी है, एसएससी सीपीओ की देखी है, एस दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की देखी है, हर प्रकार की एसएससी सीजीएल का भी पेपर दिया है, सीडीएस का भी पेपर दिया है, हर प्रकार का पेपर दिया दोस्तों। आप कोई भी इंडिया का पेपर उठा लो, अगर आप टॉप क्वालिफाई करना चाहते हो तो अगर आपको 80 प्लस स्कोर करना होगा दोस्तों, चाहे आप एसएससी जीडी भी क्यों ना देख लो दोस्तों, अगर आप 80 प्लस स्कोर करते हो तो आप अपने आप में बिल्कुल सेफ हो। अगर आप 80 प्लस स्कोर नहीं करते हो तो आप अपने आप में बिल्कुल सेफ नहीं हो दोस्तों। तो आपको यही टारगेट लेकर चलना है कि आपको 80 प्लस स्कोर करना है, और वो आप 80 प्लस स्कोर कब कर सकते हो दोस्तों, जब आप G K G S intelligence reasoning वगैरह और मैथ्स अर्थमेटिक और हिंदी या इंग्लिश में आप उसी पेपर के अंदर 45 क्वेश्चन राइट करके आते हो और अपने जिस ट्रेड से अप्लाई किया उसी ट्रेड के अंदर आप 40 क्वेश्चन राइट करके आते हो, जब ये आपका है जो नंबर बनने का पूरा पूरा चांस रहता है दोस्तों। क्योंकि मैं आपको बताऊँ मैथ्स के 15 क्वेश्चन आएंगे और दोस्तों वो भी अर्थमेटिक से, अर्थमेटिक में ऐसा ही सही profit loss, time and distance, time and work और रेल ट्रेन रिलेशन, एज, मिश्रण एलिगेशन वगैरह, इतने ही इनसे ही क्वेश्चन आएगा दोस्तों, तो डिस्काउंट वगैरह। तो दोस्तों ये पर्सन वाला क्या हो गई, आजकल हर एक कॉमन पर्सन लगी। क्या आपको ऐसे साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज नहीं आता है, परसेंटेज निकालना नहीं आता? आज के ज़माने में पाँचवीं क्लास का स्टूडेंट है जो फाइव क्लास का, वो भी परसेंट निकाल देता है, प्रॉफिट लॉस निकाल देता है। अगर आपको प्रॉफिट लॉस नहीं है तो लाभ हानि का भी पता नहीं, तो आप, आप भविष्य में क्या करोगे दोस्तों। जब ये मैं बताऊँ ना, हर एक कैंडिडेट को मालूम है, मतलब नॉर्मल बेसिक अर्थमेटिक दोस्तों। और दोस्तों रीजनिंग तो हर कोई करके आएगा, हिंदी हर कोई करके आएगा। अब रही जी के जी एस की बात, तो दोस्तों करंट अफेयर जो अखबार पढ़ता है डेली वो करंट अफेयर मार लेगा, और जिसको जी के नहीं आते तो पाँच क्वेश्चन जी के के दस क्वेश्चन आएंगे तो उसमें क्या वो क्या कर लेगा, अगर पाँच क्वेश्चन में से वो खेलता खेलता एक क्वेश्चन तो राइट करके आ ही जाएगा दोस्तों, चार नहीं करेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है उनके लिए। तो दोस्तों मेरा कहना यही है कि आपका सब्जेक्ट मजबूत होना चाहिए और बट बाकी साथ साथ में आपको सब्जेक्ट के साथ साथ में अदर योग्यता भी होनी चाहिए आपकी, मतलब मैथ्स रीजनिंग भी आपको आनी चाहिए हर प्रकार के अनुसार। अगर आपको अगर फाइनल सिलेक्शन लेना है तो 80 प्लस स्कोर करना होगा दोस्तों। और दोस्तों जैसे ही इसकी एडमिट कार्ड की लिस्ट ऑनलाइन साइट पर अपलोड होती है, मैं तुरंत आपको सूचना दे दूंगा इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो इसके लिए आपको हमारा चैनल है जो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना होगा दोस्तों, और पास में बेल की घंटी दे रखी है उसको भी दबा लेना है और ऊपर ऑल पे क्लिक कर लेना दोस्तों, क्योंकि इससे हमारा जो ऑल नोटिफिकेशन होता है, जो ऑल वीडियो होती है हमारी किसी भी रिलेटेड या डिफेंस जॉब से रिलेटेड, तो दोस्तों वो सारी वीडियो आप तक पहुंच जाएगी। तो मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको बहुत ही पसंद, पसंद आया होगा दोस्तों। तो वीडियो को लाइक शेयर तो करना ही है दोस्तों। तब तक के लिए मैं मांगता हूं आपसे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, राम राम दोस्तों।